नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में आप जानेंगे सूखा नारियल याने की गरी खाने के फायदों के बारे में गडि य forgi की सुखे नारियल का इस्तमाल कई सारे पकवानों को बनाने के लिए किया जाता है नारियल में जो पानी होता है जब यह कुद्रती रूप से सूख जाता है तो यह पूरी तरह से गरी बन जाता है इसे आप गोले के रूप में निकाल कर रख सकते हैं जरूरत के अनुसार इसे फोड कर खा सकते हैं या फिर इसे कई सारी वेंजनों में डाल सकते हैं नारियल का पानी ही सूख कर तेल में बदल जाता है और गरी के अंदर समा जाता है आपको आश्चरी होगा कि नारियल के तेल में खराब कोलेस्टोयल नहीं होता है सूखे नारियल को खाने से शरीर को फाइबर, कोपर, सेलेनियम और मेगनिशियम प्राप्त होता है चलिए दोस्तो अब आपको बताते हैं इसके कुछ मुख्य फाइदों के बारे में तो दोस्तो इसका पेला फाइदा आता है केंसर से बचाओ में जी हाँ दोस्तो ड्राइ कोकोनेट के सेवन से केंसर होने से बचा जा सकता है इसे खाने का फाइदा यह है कि इससे प्रोस्टेट केंसर और ब्रेश्ट केंसर होने का खतरा काफी ज़दा कम हो जाता है इसलिए अपनी डाइट में सूखा नारियल आपको जरूर शामिल करना चाहिए अगला इसका फाइदा आता है हड्डियों को मजबूत बनाने में सूखे नारियल के सेवन से स्किन, लिगामेंट्स, टेंडनेस और हड्डियों के टीश्यू मजबूत होते हैं क्योंकि इन टीश्यू में मिनरल्स पाए जाते हैं और इनकी कमी शरीर के किसी भी हिस्से को हानी पूचा सकती है गरी के सेवन से इन मिनरल्स की पूर्ती हो जाती है और यह सभी मिनरल्स आसानी के शार्ज शरीर में समाहित हो जाते हैं जिससे आपको arthritis, osteoporosis जेसी बिमारिया से चुटकाना मिलता है अगला इसका फाइदा होता है दिमाग के लिए अगर आपका दिमाग चुस्त दुरुस्त आपको बनाना चाते हैं तो सुखे नारियल का सेवन आपको जरूर करना चाहिए कई सारी research से ये पता चला है कि गरी खाने से दिमाग तेज बनता है और Alzheimer जेसी दिमागी बिमारियों से मुक्ति मिलती है अगला इसका फाइदा होता है पाचन क्रिया के लिए दोस्तो सुखा नारियल पाचन क्रिया को दुरुस्त बनाए रखने में मददगार है जी हैं दोस्तो इससे कबज, खोनी दस्त और बवासीर जैसी समस्याओ से आराम मिलता है दोस्तो इसका अगला फाइदा आता है दिल के लिए गरी में dietary fiber पाए जाता है जो दिल को healthy बनाए रखता है एक पुरुष को रोजाना 38 ग्राम और महिला को रोजाना 25 ग्राम dietary fiber की जवरत होती है सुखा नारियल खाने से शरीर में dietary fiber की कमी को पूरा किया जा सकता है दोस्तो इसका अगला फाइदा है कि यह पुरुषों की fertility को बढ़ाता है जियां दोस्तो यह बात एकदम सच है कि सुखा नारियल खाने से नपुसकता से छुटकारा मिलता है scientific research से यह प्रमानित हो चुका है इसमें selenium पाये जाता है जो पूरुष शक्ती को बढ़ाता है अगला इसका फाइदा होता है गठिया की बिमारी में दोस्तो इस सुखे मेवे में गठिया की बिमारी को ठीक करने के गुण पाये जाते हैं इसके सेवन से गठिया के दर्स से तुरंत रात मिलती है इसमें एसे minerals पाये जाते हैं जो tissues को healthy बनाये रखते हैं अगला इसका फाइदा होता है बोडी की immunity को मजबूत करने में जियां दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ इस्त्रियोग में खुन की कमी हो जाती है, ऐसा आइरन की कमी की वज़े से हो सकता है, जिससे आपको अन्य बिमारिया भी हो जाती है, सूखा नारियल शरीर में खुन की कमी को दूर करता है, इसलिए शरीर में खुन की कमी यानि की एन बिल्कुल नहीं करते हैं उनको इसका सिवन बहुत करना चाहिए ताकि ये उनके लिए काफी बेनिफिशल रहेगा और काफी खाने में अच्छा रहेगा तो दोस्त ये थी मेरी वीडियो और जानकरी उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो पसं नहीं बहुत कर दो, जी बदल, जी भाञेवान сможे का भीडियो और जानकेशग मुवथ ताकि उनको शभियो प्लो। भैडियो प्रीट ानका होची झाले सिव उनक utilizar कि भीडियो आप प опас का शोजयो भीडियो आपना।